आज के समय में पैंडेमिक ने हमारा क्या हाल कर दिया है। बड़े बड़े देश जो अपने आप को डेवलप होने का दावा करते हैं, खुद को नहीं बचा पा रहे हैं। इस बुरे दौर में हम लोगों को एहसास होता है कि टेक्नोलॉजिकली हम लोग डेवलप तो हुए हैं, लेकिन आज जो हमारे पास चुनौतियां हैं उसको पूर्ण रूप से कंट्रोल करने में हमें मेडिकल टेक्नोलॉजी को और बेहतर बनाने की ज़रूरत है। जब हमारे देश India में medical research and development की बात आती है तो ICMR का नाम आना स्वाभाविक है। जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं think study YouTube channel, मैं हूं rakesh singh. आज इस वीडियो में हम लोग दो apex agency Indian Council of Medical Research and Indian Medical Association के बारे में चर्चा करेंगे। ये दोनों एजेंसियां आजकल टीवी और न्यूज़ चैनल की हेडलाइंस बनी हुई हैं। अगर आप किसी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हो तो वीडियो बहुत यूजफुल होने वाला है, वीडियो को पूरा देखना। चैनल पहली बार देख रहे हो तो सब्सक्राइब कर लो, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना और दोस्तों में शेयर जरूर करना। ICMR का पूरा नाम होता है Indian Council of Medical Research. India के medical research की एपेक्स बॉडी है। ये छोटे छोटे जो रिसर्च बॉडीज हैं उनको रेगुलेट करती है। इसका मेन काम होता है फॉर्मुलेट करना, कोऑर्डिनेट करना और प्रमोट करना। जो भी बायोमेडिकल रिसर्च है उसको फॉर्मुलेट करता है, कोऑर्डिनेट करता है और प्रमोट भी करता है। ICMR is completely funded by the government of India. ये ministry of health के अंडर में काम करता है। हेल्थ मिनिस्टर इसका जो भी मीटिंग होता है उसको प्रेसाइड करते हैं। हेल्थ मिनिस्टर कौन है? डॉक्टर हर्षवर्धन। ICMR का हेडक्वार्टर होता है न्यू दिल्ली में। डायरेक्टर जनरल कौन है? बलराम भार्गवा। बलराम भार्गवा याद रखिएगा, करंट अफेयर्स के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है। और ICMR का parent organisation ministry of health and family welfare. ICMR is completely funded by the ministry of health and family welfare. ICMR का मेन अट्रैक्शन पॉइंट होता है, इसका एक मंथली जर्नल पब्लिश होता है जिसका नाम है Indian journal of medical research. Video के अंत में इसके बारे में हम लोग डिटेल्स में चर्चा करेंगे। ICMR गवर्नमेंट ऑफ India के मेडिकल साइंस एंड रिसर्च की एपेक्स बॉडी है, तो इसकी हिस्ट्री के बारे में तो जानना ही पड़ेगा। At the beginning of the nineties बहुत सारे एपिडेमिक और पैंडेमिक आए थे, तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने ये सारे एपिडेमिक और पैंडेमिक को कंट्रोल करने के लिए उनके एहसास हुआ कि अब रिसर्च एंड डेवलपमेंट की ज़रूरत है मेडिकल साइंस में, तो उन्होंने एक एजेंसी की स्थापना किया था, इंडियन रिसर्च फंड एसोसिएशन, उन्नीस सौ ग्यारह में किया था। बाद में इसी IRFA को चेंज करके 1949 में Indian Council of Medical Research किया गया। बाद में कुछ स्कोप ऑफ फंक्शंस बढ़ा दिए गए और कुछ और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी बढ़ा दी गई इसकी। ICMR अब इतनी बड़ी एपेक्स रिसर्च बॉडी है तो इसको गवर्न कैसे किया जाता है? एक्चुअली ICMR का जो भी मीटिंग होता है उसको प्रेसाइड करते हैं health minister, cabinet health minister इसको प्रेसाइड करते हैं, ठीक है। And that was advised by advisory board. Okay, एक इसका एडवाइजरी बोर्ड होता है जो हेल्थ मिनिस्टर को एडवाइज करता है, और इसके अलावा भी बहुत सारे एमिनेंट एक्सपर्ट्स ग्रुप होते हैं जो हेल्थ मिनिस्टर के हेल्प के लिए होते हैं। यहाँ पर मैंने बताया था कि ICMR एक मंथली जर्नल पब्लिश करता है जिसका नाम है Indian journal of medical research. Indian journal of medical research एक online open access medical journal है जिसको आप इंटरनेट से फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड भी कर सकते हैं। ये मेडिक नाउ पब्लिकेशन के द्वारा पब्लिश किया जाता है on the behalf of the Indian Council of Medical Research. पहली बार पब्लिश हुआ था 1977 में, उसके बाद एक कंटिन्यूअस पब्लिश किया जाता है। जर्नल का मेन कंटेंट क्या होता है? जो टेक्निकल एंड क्लिनिकल स्टडीज होती हैं हेल्थ से related, ethical and social issues पे, उनको इस जर्नल में जगह दी जाती है, पब्लिश की जाती है। IMA, IMA का पूरा नाम होता है Indian Medical Association and it is the only voluntary organisation of doctors of modern scientific system. इसका मेन काम है कि डॉक्टरों के हितों और समाज के कल्याण की देखभाल करना। IMA की स्थापना 1928 ईस्वी में fifth all India medical conference के दौरान हुई थी, जो कलकत्ता में हुआ था। इसके दो मेन मोटिव्स हैं, the improvement of public health and medical education in India, the maintenance of the honour and dignity of the medical profession. Actually medical profession से जो भी डॉक्टर्स एंड अदर स्टाफ है उनके ऑनर एंड डिग्निटी को प्रोटेक्ट करता है। आप कह सकते हैं कि एक ट्रेड यूनियन की तरह काम करता है। सिंपल भाषा में अगर समझना चाहें तो जैसे फैक्ट्री में एक ट्रेड यूनियन होता है, आप पूरी तरह ट्रेड यूनियन इसको नहीं कर सकते, लेकिन वैसे ही एक ट्रेड यूनियन की तरह काम करता है। इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। डॉक्टर के हितों की रक्षा करना ही इसका मेन उद्देश्य है।